टीसीएस, इन्फोसिस एंड विप्रो, ये तीनों इंडियन कंपनी IT sector की लार्जेस्ट कंपनीज हैं और टीसीएस का शेयर प्राइस 3000 के ऊपर ट्रेड कर रहा है, इन्फोसिस का 1400 के आसपास ट्रेड कर रहा है एंड विप्रो का तो 500 के आसपास ट्रेड कर रहा है। तो क्या हम सिर्फ शेयर प्राइस देख के कह सकते हैं कि ये टीसीएस बहुत ही Expensive है एंड विप्रो काफ़ी चीप वैल्यूएशन पे ट्रेड कर रहा है? हम अक्सर न्यूज़ में भी, मार्केट में भी सुनते हैं कि मार्केट बहुत ही ओवर वैल्यूड हो गया है। कभी हम सुनते हैं ये स्टॉक बहुत ही लो वैल्यूएशन पे, चीप वैल्यूएशन पे ट्रेड कर रहा है। आप भी जब स्टॉक्स बाय करते हो तो आपके भी माइंड में आ रहा होगा कि क्या मैं ये स्टॉक्स चीप में खरीद रहा हूँ, चीप वैल्यूएशन में या Expensive वैल्यूएशन पे खरीद रहा हूँ। तो आप कैसे पता कर सकते हो कि कोई भी कंपनी की जो वैल्यूएशन है वो Expensive है या चीप है? तो इसके लिए एक रेशियो होता है price to earning ratio. So जी हाँ दोस्तों, आज हम इसी के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। हेलो इन्वेस्टर्स एंड ट्रेडर, मेरा नाम है रंजीत और मैं हूं आपका अपना फाइनेंशियल एडवाइजर। आज हम इस वीडियो में Price to Earning Ratio के बारे में बात करेंगे। हमने ऑलरेडी लास्ट वीडियो में EPS क्या होता है इसके ऊपर डिस्कशन कर रखा है और हमने आपको बताने की कोशिश की कि कंपनी के प्रॉफिट में आपके एक शेयर्स के बदले में कितना प्रॉफिट कंपनी कमा रही है। ठीक है, तो इस वीडियो में हम Price to Earning Ratio देखते हैं।
सो फ्रेंड, चलिए स्लाइड्स में P ratio क्या होता है ये समझने की कोशिश करते हैं और हम पता करने की कोशिश करते हैं कि आपके कंपनी का वैल्यूएशन सस्ता है या महंगा, कैसे आप पता कर सकते हो। सो फ्रेंड, लास्ट वीडियो में हमने अर्निंग पर शेयर क्या होता है वो देखा था। तो EPS का मतलब ये था कि कंपनी के प्रॉफिट में आपके एक शेयर्स की प्रॉफिट कितनी है वो पता चलता है। तो वैसे ही अगर सिंपल टर्म में P ratio यानी कि Price to Earning Ratio क्या होता है बताऊं तो आप एज ए इन्वेस्टर एक शेयर बाय करने के लिए आप कितने number of times of earning pay करना चाहते हो। इन अदर सेंस, अगर कंपनी एक रुपए का प्रॉफिट अर्न कर रही है तो आप कितने number of times, 10 times, 20 times आप पे करना चाहते हो उसके एक शेयर्स खरीदने के। या फिर इसी चीज को अदर टर्म में बताना चाहूँ तो Price to Earning Ratio का मतलब होता है कि अगर सपोज करो कंपनी सारा का सारा प्रॉफिट शेयर होल्डर्स को डिस्ट्रीब्यूट करती है, जनरली कंपनी क्या करती है, थोड़ा सा एज ए डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट करती है, बाकी कंपनी री इन्वेस्ट करती है ताकि कंपनी ग्रो करती जाए और बड़ी होती जाए। तो अगर री इन्वेस्ट ना करके कंपनी सारा का सारा पैसा शेयर होल्डर को डिस्ट्रीब्यूट कर देती है तो कितने साल लगते हैं आपको वो सारे पैसे रिकवर करने में जो आपने एक शेयर बाय करने के लिए इन्वेस्ट किया था। सो फ्रेंड्स, अगर मैं P ratio का formula बताऊं तो बहुत ही सिंपल है। इसमें मार्केट प्राइस को डिवाइड करना है अर्निंग पर शेयर EPS है। लास्ट वीडियो में हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया EPS का formula कि इसको net profit minus preferred dividend divided by outstanding share. अगर आपने अभी तक लास्ट वीडियो नहीं देखा है तो वो देख लीजिएगा, उसका लिंक ऊपर कार्ड में आपको मिल जाएगा। सो, आप सोच रहे होंगे कि ठीक है P ratio क्या होता है, formula क्या है, ये समझ गए, बट इस P ratio से हम पता क्या करते हैं? तो P ratio से हमें पता चलता है कि शेयर प्राइस ओवर वैल्यूड है या अंडर वैल्यूड है।
जनरल रूल ये है कि अगर किसी कंपनी का pe ratio बहुत ही हाई है तो उसको हम ओवर वैल्यूड बोलते हैं, लेकिन अगर किसी कंपनी का pe ratio लो है तो यहाँ पे अंडर वैल्यूड बोलते हैं। यहाँ पे कोई भी एक स्पेसिफिक रूल नहीं है कि इतने टाइम्स के बाद से, इतने pe ratio के बाद से ओवर वैल्यूड या अंडर वैल्यूड होगा। वो डिपेंड करता है डिफरेंट सेक्टर, डिफरेंट इंडस्ट्रीज में अलग-अलग होते हैं, ठीक है। सो, और ये भी, इसका मतलब ये भी नहीं है कि कोई कंपनी अगर, अ, लो पी पे ट्रेड कर रहा है तो वो सस्ती हो, हो सकता है उसका फंडामेंटल अच्छा नहीं हो, हो सकता है वो कंपनी ग्रो करने की जगह डिक्लाइन कर रही है, उसका ग्रोथ नहीं, नेगेटिव ग्रोथ में हो, ठीक है। और ऐसा भी नहीं कि कोई कंपनी अगर हाई वैल्यूएशन पे ट्रेड कर रही है तो वो शेयर प्राइस ओवर वैल्यूड है, हो सकता है कंपनी का ग्रोथ बहुत ही हाई आगे होने वाला है, इसलिए वो ओवर प्राइस ट्रेड कर रहा है। तो आपको हमेशा रीजन ढूंढना चाहिए कि कंपनी हाई अगर ट्रेड कर रहा है तो क्यों कर रहा है, और अगर लो पी पे ट्रेड कर रहा है तो क्यों कर रहा है, तभी आपको एग्जैक्ट वैल्यूएशन पता चलेगी। सो, अगर आपको पता करना है कि आपने जो कंपनी खरीदा है वो चीप है या एक्सपेंसिव है, तो आपको उसके pe ratio को, stock pe ratio को इंडस्ट्रियल pe ratio के साथ कंपेयर करना पड़ेगा, या फिर आपको वो historical pe ratio निकालकर उसे कंपेयर करना पड़ेगा, या फिर आपको pe ratio को उसके पीयर्स के साथ, जो भी उसके कंपटीटर्स हैं, पीयर्स हैं, उन कंपनियों के pe ratio के साथ कंपेयर करना पड़ेगा कि किसका pe ratio कम है या ज्यादा है, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे कि लास्ट EPS वाले एग्जांपल में भी हमने TCS के बारे में देखा था, तो वैसे ही हमने यहाँ पे TCS का हिस्टोरिकल वैल्यूएशन चार्ट लगा रखा है फिनोलॉजी डॉट कॉम से। तो यहाँ पे टिकर डॉट फिनोलॉजी पे आप जाके चेक करोगे वैल्यूएशन चार्ट को, तो लास्ट पाँच साल में TCS का जो pe ratio valuation है वो ऑलमोस्ट 25 के आसपास रहता था, ठीक है। अभी रिसेंट बुल मार्केट में ये pe ratio जाकर 34.91 वैल्यूएशन पे हो गया है। और अगर मैं अभी इंडस्ट्री pe ratio की बात करूँ, IT industry का, अ, TCS आता है, तो इंडस्ट्री pe ratio अराउंड 30 है, 29.9 समथिंग था, बट 30 के मान के चलते हैं। और अगर मैं बाकी पीयर्स के साथ कंपेयर करूँ तो इन्फोसिस का 31 है, विप्रो का 27.34 है, वैसे ही बाकी का भी आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हो। तो यहाँ पे TCS IT sector की लार्जेस्ट कंपनी है, इनके पास ऑर्डर बुक वैल्यू बहुत बड़ी है, टाटा का ब्रांड वैल्यू है, बहुत ही शानदार कंपनी है। इसलिए ये कंपनी इंडस्ट्री pe ratio से और पीयर्स के कंपैरिजन से काफी हाई वैल्यूएशन पे ट्रेड कर रही है। अभी करंटली मार्केट में भी बुल मार्केट चल रहा है, इसलिए ये हिस्टोरिकल पी से भी हाई pe ratio पे ट्रेड कर रही है। तो आपको भी अपनी कंपनी का pe ratio Cheap है या एक्सपेंसिव ऐसे ही डिसाइड करना होगा।
सो फ्रेंड, जब आप सेक्टर वाइज अगर pe ratio चेक करोगे तो देखोगे एफएमसीजी के स्टॉक्स जो होते हैं वो 100 टाइम्स, 80 टाइम्स ऐसे बहुत ही हाई पी Valuation पे ट्रेड करते हैं। वही अगर मैं किसी मेटल कंपनी की या कंस्ट्रक्शन कंपनी की pe ratio की बात करूँ तो वो काफ़ी लो पी Valuation पे ट्रेड कर रहे होते हैं। टेक्सटाइल सेक्टर हो गया या ऐसे कुछ सेक्टर हो गया तो वहाँ पे काफ़ी लो पी Valuation होता है। तो ये अलग-अलग सेक्टर वाइज ऐसा क्यों होता है, ये अलग-अलग pe ratio पे क्यों ट्रेड करता है? तो अभी इस चार स्लाइड में दो, सो आइए इसको भी एक्सप्लेन करते हैं। सो, जब भी आप अगर किसी भी कंपनी का या किसी इंडस्ट्री का अगर ईपीएस ग्रोथ निकालोगे और वहां पे ईपीएस ग्रोथ देखोगे कि बहुत ही कम है, ठीक है, बहुत ही लो ईपीएस ग्रोथ है, मतलब 10 वाला 12 15 ऐसे बहुत ही थोड़ा थोड़ा ग्रो कर रहा है, ग्रो कर रहा है बट थोड़ा थोड़ा ग्रो कर रहा है, ग्रोथ रेट बहुत ही कम है। तो वहां पे उस तरह की कंपनियों को पी Valuation जो है वो बहुत ही कम मिलता है। और जैसा कि हमने formula में देखा था कि pe ratio क्या होता है, price divided by earning per share. तो अगर इसी formula को हम रिवर्स कर दे कि प्राइस क्या होता है तो P ratio divide multiply by earning per share. तो उसी को अगर हमने यहाँ पे प्राइस चार्ट अगर ड्रॉ करते हैं इस तरह की कंपनियों का तो वो कुछ, कुछ इस प्रकार से दिखेगा, जहां पे ग्रोथ तो है, प्राइस ग्रो तो कर रहा है बट उतना गुड रिटर्न नहीं दे रहा है, लो रिटर्न देगा। बट वही अगर किसी हाई ईपीएस ग्रोथ वाली कंपनी का अगर आप देखोगे तो बहुत ही हाई पी Valuation पे ट्रेड कर रहा होगा, 50 टाइम्स, 70 टाइम्स, इनफैक्ट हो सकता है 100 या उससे ज्यादा टाइम्स पे भी पी Valuation पे ट्रेड कर रहा होगा। जो भी इंडस्ट्री में फ्यूचर में बहुत ज्यादा ग्रोथ अगर इन्वेस्टर्स को दिखता है तो वहां पे इन्वेस्टर्स, जैसे हमने formula में स्टार्टिंग में ही बात की कि कितना इन्वेस्टर्स विलिंग टू पे हैं, कितना वो देना चाहते हैं एक शेयर्स को बाय करने के लिए। तो जहां पे ग्रोथ बहुत ही हाई होता है वहां बहुत ही हाई वैल्यूएशन इन्वेस्टर देने को रेडी है, क्योंकि उनको पता है बाद में ईपीएस बहुत ही ज्यादा ग्रो करने वाला, कंपनी प्रॉफिट कमाएगी, रीइन्वेस्ट करेगी और ग्रोथ आएगा। तो उसके कंपनी के शेयर प्राइस भी बहुत ही शानदार गुड रिटर्न देते हैं और कंपाउंडिंग इफेक्ट यहाँ पे काफी ज्यादा होता है। वहाँ ईपीएस में भी कंपाउंडिंग वर्क करता है और शेयर प्राइस भी उसी के अकॉर्डिंग मूव करता है। हाँ, जनरली मार्केट में वन वे ऐसा कोई राइज नहीं दिखेगा आपको, बीच-बीच में डिप्स मिलेंगे मार्केट सेंटीमेंट की वजह से, बट क्वार्टरली रिजल्ट तो हर 3 महीने बाद आता है ना, हर 3 महीने के बाद क्वार्टरली रिजल्ट आता है, तो उसके अकॉर्डिंग ही हमें हमेशा देखना चाहिए। लेकिन आप देखोगे कुछ कंपनी के जो ईपीएस है वो निगेटिव ग्रोथ में, मतलब ईपीएस बढ़ने की जगह वो घटता ही जा रहा है, तो उनका पी Valuation भी आप देखोगे धीरे-धीरे घटता ही जा रहा है। तो एक तो ईपीएस घट रहा है, ऊपर से पी Valuation भी घट रहा है, तो उसका शेयर प्राइस फॉल करने लगता है। तो इस तरह के कंपनी में आपको बिल्कुल भी इन्वेस्ट नहीं करना है जहां पे ईपीएस में ही ग्रोथ नहीं है, ठीक है। तो आपको फ्यूचर देखना है कंपनी का, करंट और हिस्टोरिकल पी और हिस्टोरिकल ईपीएस से काम नहीं चलेगा, आपको फ्यूचर प्रिडिक्ट करने की कोशिश करना होता है। एज ए इन्वेस्टर हमें यही करना होता है।
और कई बार आपने देखा होगा कोई साइक्लिकल सेक्टर होता है, जैसे कि जैसे कि स्टील सेक्टर हो गया, मेटल सेक्टर हो गया, या रियल एस्टेट से रिलेटेड कोई कंपनी हो गई या इंफ्रा से रिलेटेड, तो ये साइक्लिकल इन नेचर होते हैं। इनका क्या होता है कि कभी-कभी साइक्लिकल बूम आता है तो बहुत ही हाई पी ग्रोथ होता है, बट उस टाइम भी P/E Ratio बहुत ही हाई नहीं मिलता है, क्योंकि इन्वेस्टर्स को पता है कि इनका फ्यूचर में फिर से साइक्लिकल टर्न आएगा और वहाँ पे फिर से ईपीएस थोड़ा सा डिक्लाइन कर सकता है, तो वहाँ पे बहुत ही आउटस्टैंडिंग पी Valuation नहीं मिलता है। तो इसके भी शेयर प्राइस ग्रो करते हैं फॉर जब, जब ये साइक्लिकल बूम में होते हैं तो बहुत ही तेजी से शेयर प्राइस ग्रो करते हैं, बट फिर थोड़ा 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 डिक्लाइन फेज में भी चले जाते हैं। तो इस तरह के कंपनीज में जब भी साइक्लिकल सेक्टर में आप एंट्री एंड एग्जिट बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो कब साइक्लिकल टर्न हो रहा है वो आपको प्रिडिक्ट करना होगा, वो आपको एनालिसिस करना होगा, रिसर्च करना होगा। तो इस तरह के स्टॉक्स में आप इस तरह से एंट्री ले सकते हो। अगर आपने कभी कोई रिसर्च रिपोर्ट या आपने एनुअल रिपोर्ट भी पढ़ा होगा तो वहाँ पे दो तरह के आप P/E Ratio के बारे में चेक किए होंगे कि trailing P ratio and forward P ratio. Trailing P ratio basically past earnings के पिछले 12 मंथ के अर्निंग, जैसे हमने जैसे कि लास्ट वीडियो में हमने T T M trailing 12 month EPS पढ़ा था, तो वैसे ही वो ट्रेलिंग 12 मंथ के ईपीएस को अगर कैलकुलेट करके P/E Ratio निकालते हैं तो हमारा यहाँ पे trailing P ratio निकल जाएगा। और ये काफ़ी एक्यूरेट होता है क्योंकि हमने एग्जैक्ट डेटा लिया हुआ है और कॉमनली यही यूज होता है जब भी आप किसी वेबसाइट पे, चाहे वो स्क्रीनर डॉट कॉम हो, स्टॉकेज हो या कहीं भी आप मनी कंट्रोल पे भी चेक करते हो तो वहाँ पे trailing P ratio ही दिखाता है। बट कई बार आप जब रिसर्च रिपोर्ट पढ़ते हो या किसी ब्रोकरेज फर्म का रिपोर्ट पढ़ते हो तो वहाँ पे वो लोग फॉरवर्ड ईपीएस कैलकुलेट करते हैं, एस्टिमेट करके ग्रोथ रेट निकाल के, तो उसके अकॉर्डिंग फिर वो फॉरवर्ड P Ratio भी निकाल के आपको बताते हैं। तो फॉरवर्ड P Ratio में क्योंकि यहाँ पे हम लोग एक्सपेक्ट करते हैं, एस्टिमेट निकाल रहे होते हैं ग्रोथ रेट का, तो ये उतना एक्यूरेट नहीं होता है, बट इससे आप future earning and future growth और स्टॉक प्राइस के फ्यूचर रिटर्न को एस्टिमेट कर सकते हो।
सो फ्रेंड, आशा करता हूँ अब आपको P/E Ratio kya hota hai ये समझ में आ गया होगा। अब आप लोग में से काफ़ी लोग सोच रहे होंगे कि चलो ठीक है, हमें किसी स्टॉक का जब पी कंपैरिजन करना है तो हम हिस्टोरिकल एवरेज और पीयर से कंपैरिजन कर लेते हैं या इंडस्ट्री पी से कंपैरिजन कर लेते हैं। बट जब हम निफ्टी महंगा या सस्ता इसकी बात करते हैं, मार्केट महंगा या सस्ता बात करते हैं, तो वहाँ पे हम कैसे कंपेयर करते हैं? तो Nifty P/E Ratio kya hota hai, इंडस्ट्रियल P/E Ratio कैसे कैलकुलेट होता है और कहाँ से हम इंडस्ट्रियल P/E Ratio देख सकते हैं, इन सभी के ऊपर नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे। जो कि नेक्स्ट वीडियो, जैसा कि मैंने बताया, ये कंप्लीट बेस बना रहा हूँ मैं एक वीडियो सीरीज़ का, जो कि इस Playlist का नाम होगा Passive Investment Strategy। इसमें एक पैसिव इन्वेस्टर जो जॉब करता है या बिजनेस करता है या स्टूडेंट है, जिसको मार्केट में रिसर्च करने का बहुत ज़्यादा टाइम नहीं है और बहुत ज़्यादा रिस्क भी नहीं लेना चाहता, वो बस सिंपल इन्वेस्टमेंट करके इन्फ्लेशन को बीट करना चाहता है, एफडी के रिटर्न से थोड़ा सा ज़्यादा रिटर्न कमाना चाहता है। और उसकी कोशिश ये है कि इंडेक्स में भी अगर वो इन्वेस्ट कर रहा है, इंडेक्स फंड में भी जहाँ सबसे कम रिस्क होता है, तो इंडेक्स को भी बीट कर सके। तो ये स्ट्रेटजी समझने के लिए ये कुछ बेसिक रेशियोज आपको समझ में आना चाहिए था। तो नेक्स्ट वीडियो इस सीरीज़ की Nifty P ratio क्या होता है और Sector P ratio के बारे में हम बात करेंगे। और इस Playlist की सभी video Saturday and Sunday weekend को सुबह आठ बजे आ जाएगा। आज की वीडियो हो सकता है थोड़ा लेट आएगा, बट नेक्स्ट सैटरडे संडे से मैं पक्का ट्राई करूँगा कि आठ बजे सुबह आपको वीडियो मिल जाए। सो, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को थम्स अप जरूर कर देना। नीचे दो कमेंट करके आप बता सकते हो कि ये वीडियो कैसा लगा। और आपको ये वीडियो अगर अच्छा लगा है तो आप अपने फ्रेंड्स और जो इन्वेस्टर्स स्पेकुलेशन करते हैं, पेनी स्टॉक्स में इन्वेस्ट कर रहे हैं या हाई वैल्यूएशन वाले बहुत सारे स्टॉक्स में वो इन्वेस्ट कर देते हैं, बाद में फंस जाते हैं। जब साइक्लिकल बूम होता है तब वो इन्वेस्ट कर देते हैं और उसके बाद वो ट्रैप हो जाते हैं। तो उन सभी अपने दोस्तों को बचा लो, उनको ये वीडियो शेयर करो, उनको क्या कैसे स्ट्रैटेजी पता होनी चाहिए कि ये सारी, ठीक है। सो, इस वीडियो को शेयर ज़रूर कर देना। Happy investing and trading, bye bye.